फेंक रहा है, उठा रहा, फेंक रहा है, देख रहे हो? अभी अभी नया ताज़ा किसी ने मारा है। तो हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका मेरे न्यू ब्लॉग में। तो फ्रेश फ्रेश हो चुका हूँ, सात बज गए हैं, साढ़े छः बजे उठा था। तो बस अब <clears throat> देखते हैं चाय मैगी वगैरह बनाएंगे फिर चलेंगे। तो गुड मॉर्निंग भाई लोग।
Good morning.
तो ये लोग तो रात भर जगे थे क्योंकि ये चौबीस घंटा चलता रहता है। तो बस ऐसा है, अब अपना चाय मैगी बनाते हैं, खाते हैं और फटाफट निकलते हैं। चलो जी, अपना गैस हो गया स्टार्ट, मैगी बनेगी यहाँ पर। अब मैगी मैं बना रहा हूँ यहाँ पर और चाय भाई लोग बना रहे हैं। तो चाय वहाँ पी लेंगे, मैगी अपनी हो जाएगी, खाएंगे और निकलेंगे। हो गया जी अपना मैगी रेडी, ये देखो। और करते हैं ब्रेकफास्ट। भाई गया अंदर चाय बनाने, आ रहा होगा तब तक मैगी ठंडा हो जाएगा, इसलिए मैं कर रहा हूँ शुरू। वाह यार, जो असली वाली मैगी उसका टेस्ट ही अलग है यार। आज मैंने असली वाली मैगी ली थी, जो कल थी वो असली वाली मैगी नहीं थी यार। सूखी सूखी बनाई है मैंने, ये देखो, तो इसका टेस्ट अलग होता है। मैगी वैगी होगी अपनी, तो चाय बना दी भाई ने, तो <clears throat> दे दो जी, thank you भाई। तो चाय वाय बन गई है, बस अब निकलते हैं। यहाँ पीछे मंदिर है, मंदिर में दर्शन वर्शन करके निकलेंगे। मैगी अच्छी लगी?
बहुत अच्छी थी मैगी।
चाय भी बहुत ज़बरदस्त है यार, ना ज़्यादा मीठा कम, ना ज़्यादा ज़्यादा, और एकदम ज़बरदस्त कड़क चाय। ये देखो, बिल्कुल कड़क चाय। ठीक है भाई, शुक्रिया बहुत बहुत यार। अब चाय पाई पी के निकल जाएंगे, भाई को बाय बाय करके। तो जी चल रहे हैं भाई साहब, अलविदा दे रहे हैं, बाय बाय बहुत अच्छा लगा भैया।
बाय बाय।
हाँ जी, तो मैं पहुंच चुका हूँ भुज, दो किलोमीटर अंदर है सिटी यहाँ से। तो मुझे सिटी तो जाना नहीं, मुझे बाईपास होके निकलना है वाइट रण। तो यार ये लोग भी अभी आगे आने थे। चाचा निकाल, क्यों फंसा रखा है तूने? तो भुज से मैं आगे आ चुका हूँ चार पाँच किलोमीटर। तो भूख सी लग रही है थोड़ी, कोल्ड ड्रिंक वगैरह कुछ देखते हैं, वो पीते हैं, फिर थोड़ा रेस्ट करते हैं, फिर चलते हैं। साइकिल वो छाए के नीचे लगाई है, देखते हैं क्या क्या है, बिस्किट वगैरह है सारी, कोल्ड ड्रिंक, ये आगे जी अपनी चाय, ये आगे जी अपनी चाय, और ये आगे दो बिस्कुट टाइप के हैं, ये मीठे मीठे होते हैं। बीस रुपये खर्चा हो गया सुबह का। तो जी मैं आ चुका हूँ यहाँ होटल में, और यहाँ से होगा पचास किलोमीटर रन ऑफ कच्छ। तो आज तो शाम तक पहुँच ही जाऊँगा, साढ़े बारह एक बज रहा है। तो यहाँ पे यार वेल्डिंग की दुकान भी है, मैंने सोचा, और ढाबा भी है, खाना भी खा लूँगा। और सोच रहा हूँ जो आगे कस्टम मेड कैरियर बनवाता हूँ, तो पूछ के देखता हूँ, अगर कस्टम मेड बना देगा तो फिर तो बढ़िया है, ऑनलाइन लेने का वेट भी नहीं करना पड़ेगा और टाइम ना। तो भाई वो खाने वाले ने डिस्काउंट किया और ना ही वो वेल्डिंग वाले के पास टाइम था। पहले बोलता नहीं बनेगा, फिर मैंने उसको बोला यार इतनी बड़ी दुकान है तुमको बनाना नहीं आता, बोलता मेरे पास टाइम नहीं है। चलते हैं आगे, देखते हैं आगे खाना खाऊंगा तो डिस्काउंट करके भैया, अपने बजट है ही नहीं इतना। और वेल्डिंग वाला बना लूँगा, कहीं फ्री दिन होगा जहाँ छुट्टी होगी, कोई वेला आदमी कोई होगा उससे बनवाऊंगा फ्री, क्योंकि आगे सामान होल्ड हो जाएगी यार, दोनों टायर में वेट इक्वल रहे तो ऐसा कुछ करना पड़ेगा। चलें अब है पचास किलोमीटर यहाँ से। भाई ये देखो दूर दूर तक घास के मैदान, और ये घास के मैदान क्रॉस करते ही समुंदर आ जाएगा। देखो जहाँ तक देख सकते हो घास के मैदान दिख रहे हैं। एक बजे से निकला था वहाँ से, होटल से पूछ के, खाना डिस्काउंट नहीं किया था उसने, तब से पता नहीं कौन से सुनसान रास्ते में पहुँच गया हूँ यार। एक डेढ़ घंटा हो गया, ढाई बजने वाले हैं, कोई होटल कोई कुछ नहीं है यहाँ पर। और पीछे पूछा मैंने एक आदमी को, बोल रहा है तीन किलोमीटर आगे है। बुरी हालत हो चुकी है भूख से यार। बस सुबह वही चाय पिया और वो बिस्कुट साथ थोड़ा सा खाया, उफ, बुरा हाल हो गया। दो ढाई बज गए हैं, धूप देखो गर्मी कितनी चिलचिलाती गर्मी, सुनसान रास्ता, सिर्फ गाड़ियाँ चल रही हो रही है, छोटे छोटे गुज्जरों के घर है, भैंस भूस मवेशी पालने वालों के। अब पता नहीं कहाँ आएगी दुकानें यार। ये देखो, ये तो सेम ऐसा लग रहा है जैसे जैसलमेर में आ गया मैं रेगिस्तानों में, सेम वैसे लग रहा है कच्छ के रेगिस्तान। कैसे मेंढक के साथ खेल रहा है भाई बगुला, खेल नहीं रहा है, पहले उसको मार रहा है तड़फा तड़फा के, फिर वो खाएगा, क्योंकि मेंढक बड़ा है, उसका चोंच छोटा है। ये लो,
कर क्या रहे, उठा रहा फेंक रहा है, उठा रहा फेंक रहा है। तो जी आ गया हूँ ढाबा, पौने तीन हो गए हैं, तकरीबन तकरीबन पच्चीस किलोमीटर चलाया भूखे प्यासे यार। अब आया यहाँ पे, पूछते हैं अगर डिस्काउंट कर देगा तो बढ़िया है, नहीं करेगा तब भी खाना तो है यार, भूखे थोड़ी रहना है, क्या करना। दोस्त ने पैसे भेजे हैं मनोज भाई ने, तो हाथ धो धोते हैं फिर चलते हैं, पूछते हैं। खाना वाना आ रहा है हमारा, तो भाई को बड़ी मुश्किल से कन्विंस करके फिर रेट कम कर लिया है, नहीं तो खाने का थाली रेट था यहाँ एक सौ बीस रुपये। तो अब खाना खाते हैं पेट भर के, फिर चलते हैं आगे। ये आ गया सेव भाजी, ये आ गया चने की सब्ज़ी, ये आ गया दाल, और ये आ गया खीर, प्याज और छाछ तो यहाँ पे मिलता ही मिलता है ना, और चपाती आ गई। भाई भूख से है बुरा हाल, पहले छाछ पी के करते हैं शाम। छाछ तो पानी की तरह ही है, और रोटी घी लगा हुआ है। सेव भाजी ट्राई करते हैं पहले, ऑसम। अब दाल करते हैं ट्राई, और चने, बढ़िया खाना यार, ज़बरदस्त। नहीं तो ज़्यादातर गुजरातियों के यहाँ खाओ तो खाना होता है मीठा, ये ग्वालियर का भाई एम पी का खाना ज़बरदस्त है। पा के रोटी खाई मैंने, दो कोली खीर, दो दो बार सब्जी, दो गिलास छाछ और नौ रोटियाँ। क्योंकि भूख इतनी दबा के लगी थी क्या बताऊँ। पानी का गिलास, छाछ का गिलास तो गिनती मत करो। और टाइम हो चुका साढ़े तीन, और यहाँ से कच्छ अभी भी यार चालीस किलोमीटर है। ये भगवान, चार दिन हो गए मुझे दो सौ छिहत्तर किलो कंप्लीट नहीं किलोमीटर कंप्लीट नहीं हुए मेरे से। तो साढ़े तीन हुआ, अभी आगे जाकर कहीं छाएँ देख के रेस्ट करूँगा एक घंटा, साढ़े चार निकलूँगा और सात बजे तक चलाऊँगा, बीस किलोमीटर चल जाएगा, बीस किलोमीटर बचेगा, वो कल बारह एक बजे तक पहुँच जाएंगे the run of Kutch, पूरा सफ़ेद रेगिस्तान। तो एक्चुअली वो मतलब नमक की परत है, लेकिन उसको सफ़ेद रेगिस्तान बोलते हैं। तो ऐसा है। अब ये टोल आ गया भाई, भूखे प्यासे मैं अभी ढीठ हूँ, जब तक उसने डिस्काउंट नहीं किया तब तक मैंने खाना खाया ही नहीं दो दुकानों में। तो ये तीसरा दुकान था डिस्काउंट वाला। आ गया हूँ पैसेंजर शेड में यहाँ रेस्ट करने के लिए। तो जैसे ही मैं आया तो देखा यार रास्ते में ना एक अभी अभी नया ताज़ा, थोड़ा देर हुआ होगा, एक दो घंटा हुआ होगा, कोई नेवला मर गया है।
किसी ने मार के चला गया, कोई बाइक वाइक वाला है मेरे ख्याल में शायद। तो यार उसको उठा के साइड में कर देते हैं। ये देखो, तो उसको उठा के कर देते हैं साइड में। देख रहे हो, अभी अभी नया ताज़ा किसी ने मारा है यार। लोग भी कैसे हैं यार, इसको दफना देते हैं ऐसे कर, नहीं तो कुत्ता वुत्ता कोई खा जाएगा यार। ये देखो बेचारे को किसी ने सीधा बाइक वाले ने कुचला है मेरे ख्याल में। ये जी खड्डा खोद दिया मैंने, अब इस खड्डे के अंदर इसको डाल देते हैं यार। चल भाई इसके अंदर अच्छे से तेरी आत्मा को शांति मिल जाए भैया। चल भाई, मर तो गया ही ऐसे भी। चल भाई, पूंछ दिख रही है, पूंछ को दबा देते हैं। थोड़ी मिट्टी कम पड़ रही है और मिट्टी उखाड़ लेता हूँ। चल भाई, चल भाई, हो गई तेरी समाधि। इसमें लगा देता हूँ ये पेड़। ये लो जी, इसके ऊपर लगा दिया मैंने पेड़ और ये इसकी समाधि। ठीक है, भगवान इसकी आत्मा को शांति दे। और पेड़ लगा दिया यहाँ पे, पेड़ बड़ा हो जाए। चलो जी, अब जाके करते हैं रेस्ट, क्योंकि ये तो अपने रेस्ट में चला गया, रेस्ट एंड पीस हो गया। और अब हम थोड़ा सा पानी बचा हुआ है तो वो मिट्टी है सूखा और पेड़ अभी ताज़ा, तो अगर उसको गीला नहीं किया जाए थोड़ा सा तो वो जड़ है जो अभी ताज़ी जड़ है वो उसको मिट्टी को पकड़ेगी नहीं, क्योंकि मिट्टी सूखी है। ओह, इतना लंबा कांटा घुस गया ओए, कितना लंबा है अभी दिखाता हूँ। ये कांटा घुस गया भाई, कोई बात नहीं। तो ये थोड़े पानी अगर मैं डालूंगा ना तो ये जड़ पकड़ लेगी उसको। हाँ ये पानी मैंने डाल दिया तो थोड़ा सा भी होगा तो जड़ पकड़ लेगा मिट्टी को, और मिट्टी पकड़ लेगी जड़ को, तो उसके बाद अपने आप नेचुरली ग्रो करेगा वो। यार घुस गया साला, कांटा घुस गया यार। चलो अब करते हैं रेस्ट। तो जी पानी लेने आया था यहाँ दुकान में, पानी वानी ले लिया, अब चलते हैं आगे, निकलते हैं। थर्टी फाइव किलोमीटर है अभी भी यार। तो जी मैं आ चुका हूँ यहाँ से सत्रह किलोमीटर है रन। तो किराना स्टोर में मैंने तेल ले लिया और यहाँ पे सब्ज़ी ले रहा हूँ, क्योंकि आगे दुकान वुकान होगा नहीं तो खुद बना के खाना पड़ेगा। रस ले लिया, चावल मेरे पास है ही है, और सब्ज़ी ले लेता हूँ। एक के जी दे दो प्याज कैसे? तीस रुपये, आधे किलो प्याज दे दो। तो दो तीन दिन का खाना बनाने के लिए सामान ले जाता हूँ अपना। तो जी हमने ले लिए सब्जी, ये तेल वेल, रस चाय के साथ खाने के लिए। और साइकिल को देखो मैंने कैसे लाद लाद रखा हुआ है, आगे ऐसे लाद रखा है, पीछे ये लाद रखा है। साइकिल पूरी फुल कवर है अपनी। यहाँ से पंद्रह किलोमीटर अभी भी है अपना, मुझे जहाँ जाना कच्छ बाई ट्रेन। तो भाई रास्ते से थोड़ा अंदर आके रास्ते से थोड़ा अंदर आके जंगल जैसा था, तो आज अपना टेंट तो यहीं जंगल में लगा है। और वो साथ में क्या था कि यहाँ पानी की सप्लाई जा रही है, तो पानी बिल्कुल थोड़ा पास में है, इसलिए मैंने देख के लगा लिया। और बाकी जगह देखता हूँ, दिखाता हूँ आपको कैसी है। ये देखो भाई, ये अपना टेंट है, ये साइकिल है, साइकिल को तो कहीं पे भी लगा दूंगा। तो बस अंधेरा हो ही चुका है जस्ट। ये देखो यहाँ पे भी झाड़ियाँ पूरी, तो यहाँ पे भैंस वैंस चल रही है साइड में। तो ऐसा कुछ है जी, देखते हैं। अभी तो भूख है नहीं, अगर होगी तो खाना तो बनाऊंगा नहीं, खाना कल ही बनाऊंगा, तो चाय वाय बना के पी सकता हूँ। तो जी अपना पूरा सेटअप हो गया और अब लगे लेटने, खाना वाना तो खाना नहीं, भूख है नहीं। तो मिलते हैं आपको सुबह नेक्स्ट ब्लॉग में। Bye bye.